उत्र प्रदेश की योगी सरकार ने करोना वाइरस से निपटने के लिए हर संभव परियास कर रही है राजे सरकार के राजस्व विभाग ने गाजियाबाद स्थीत हज हाउस को 500 बेड का आईसोलेशन सेंटर बनाने का नेने लिया है इस सेंटर में करोना के संदिक्द मरीज को रखा जाएगा आईसोलेशन सेंटर बनाने से पहले गाजियाबाद के स्थीम शुलेंदर सिंग ने बताया कि स्वास्ते विभाग आला हजरत हज हाउस में 400 बेड का करोना आईसोलेशन सेंटर तयार किया जा रहा है जहां विदेश से आने वाले लोगों को इस वाट में रख कर जाच की जाएगी उन्होंने बताया कि वाट में इलाज के परियाप्त संसाधर मुझूद होंगे वहीं सीमो नरेंदर कुमार गुपता ने बताया कि सेनिटाइजर और मास्क की ओवर रेटिंग और कमी की शिकायत मिलने पर जाच और कारेवाही के लिए टीम सेंटर में जिला अस्पताल के जोक्टर की तैनाती की जाएगी अगले तीन से चार दिनों के अंदर यह सेंटर तयार हो जाएगा आपको बतादे कि इस हज हाउस का निर्मान पूर्ववती अखिलेज सरकार के दोरान किया गए था इस हज हाउस को आजम खान के ड्रीम प्र जवाना होते हैं 2018 में योगी सरकार ने इसे सील कर दिया था इससे पहले यूपी सरकार के स्वास्थे मंतरी जे परताप सिंग ने बताया कि सब कुछ अंडर कंट्रोल है 820 बैड आइसुलेशन के लिए तयार हैं वही साथ मेडिकल कॉलेज भी तयार कर दिये गए हैं उन्ह में से 150 लोगों की टेस्ट रिपोर्ट नेगिटीव आई है 150 में से कोई इंस्वेक्शन नहीं है बचे हुई 18 केस में से 6 आगरा और एक गाजियाबाद के लोगों का सेंपल एन आइवी पूने भेजा गया है उन्होंने कहा कि दिली में आगरा के 6 लोगों को भट्टी कराय गज्ञेवाद